नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel studywithsantosh में। Haryana police practice set 12 आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो इससे पहले 11 प्रैक्टिस सेट हम कर चुके हैं, 25-25 क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेट करें। इस प्रकार से हम ढाई हज़ार क्वेश्चन करेंगे जो कि 100 वीडियोज़ के अंदर होंगे। तो पीछे वाले प्रैक्टिस सेट कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपने कितने नंबर प्राप्त किए हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन रहेगा हमारा, पिंजौर में स्थित गार्डन का क्या नाम है? तो इसका नाम है यादवेंद्र गार्डन। यादवेंद्र गार्डन हमारा कहाँ स्थित है? पिंजौर में। पिंजौर हमारा कहाँ है? पंचकुला में। कहाँ पे है? पंचकुला में। इसे किसने बनवाया था? औरंगजेब के एक दरबारी ने बनवाया था 17वीं शताब्दी में। तो रोज गार्डन हमारा कहाँ पर है? चंडीगढ़ में। कर्ण लेक हमारा कहाँ पर है? करनाल में। सुल्तानपुर पक्षी विहार कहाँ पर है? गुरुग्राम में। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा में परंपरागत सिर पर पहनी जाने वाली पगड़ी को क्या कहा जाता है? तो इसे हम बोलते हैं खंडवा। ये हमारे बुजुर्ग पहनते हैं, हमारे ताऊ जी, हमारे दादाजी वो पहनते हैं। इसे हरियाणा में शान का प्रतीक माना जाता है और जिसके सर पर पगड़ी होती है उसकी शान होती है, ऐसा माना जाता है। और जब कोई गलती करता है तो उसकी पगड़ी दूसरे के पैरों में रखवाई जाती है, इससे उनकी शान पर फ़र्क पड़ता है, इसलिए इसे हरियाणा में शान का प्रतीक माना जाता है। अगला क्वेश्चन लेंगे, हिंदुस्तान मशीन टूल HMT किस नगर में स्थित है? तो HMT जो हमारा है वो कहाँ पर है? पिंजौर में। और पिंजौर हमारा कहाँ पर है? पंचकुला में। ठीक है, याद रखना है। HMT की फुल, फुल फॉर्म भी कई बार पूछी गई है, तो ये रहेगा हिंदुस्तान मशीन टूल्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे। साथ साथ कमेंट करते रहेंगे आपने क्या आंसर किया है, और जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करेगा उसका नाम अगली वीडियो में लिया जाएगा। हरियाणा में 1857 की क्रांति का बीज कहाँ से शुरू हुआ? तो ये अंबाला छावनी से शुरू हुआ था। 10 मई 1857 को मेरठ से अंबाला छावनी में भी, मेरठ से भी 9 घंटे पहले इसकी शुरुआत हो गई थी। मेरठ से 1857 की क्रांति की शुरुआत माना जाता है, लेकिन अंबाला में एक हमारे श्याम सिंह नाम के गद्दार हुए हैं, उन्होंने इसकी सूचना पहले ही अंग्रेज़ों को दे दी कि ऐसे ऐसे कोई क्रांति होने वाली है, इस वजह से ये जल्दी शुरू करनी पड़ी। तो आज का क्वेश्चन आपका ये रहेगा कि 1857 की क्रांति में जो पहले शहीद हुए थे, जिन्हें भारत का प्रथम शहीद माना जाता है, उनका नाम क्या था? और जो इसका सही आंसर देगा उसका नाम भी अगली वीडियो में लिया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। शेष शैया पर लेटे हुए विष्णु की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये हमें सोनीपत से प्राप्त हुई है। कहाँ से प्राप्त हुई है? सोनीपत से।
अगला क्वेश्चन लेंगे, बापौली किस जिले के अंतर्गत आता है? बापौली जो है वो हमारा पानीपत के अंदर आता है और बापौली के अंदर एक तेल शोधक कारखाना लगाया गया है। क्या लगाया गया है? तेल शोधक कारखाना। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, बाबा रामदेव के गुरु कौन थे? तो बाबा रामदेव के गुरु कौन थे? आचार्य बलदेव। कौन थे? आचार्य बलदेव। और बालकृष्ण कौन है? आचार्य जो बालकृष्ण है वो जो हमारे आयुर्वेदिक जो प्रोडक्ट बनाती है उस कंपनी के मुखिया हैं, जिसके स्टार प्रचारक बाबा रामदेव हैं। ठीक है, पतंजलि जिसका नाम है, पतंजलि के प्रोडक्ट आपने कभी न कभी यूज़ किए होंगे। बालकृष्ण जिसके मुखिया हैं। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे, गुड़गांव में सबसे प्राचीन उद्योगों में किसका निर्माण हुआ है? तो सबसे प्राचीन जो उद्योग है गुड़गांव का वो हमारा कार का। कौन सी कार का? मारुति का। और ये कारखाना उन्नीस सौ तिरासी में लगा था। किसके सहयोग से लगा था? जापान के सहयोग से। जापान की सुजुकी और मारुति ने मिलकर इस कारखाने को लगाया था। और ये क्वेश्चन आया हुआ है पहले एग्जाम के अंदर कि जो मारुति उद्योग है वो गुड़गांव में कब लगा था, तो एक दशक पूछा था, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में, उन्नीस सौ नब्बे के दशक में। तो इसका एक्चुअल में उन्नीस सौ तिरासी रहेगा, यानी कि नब्बे के दशक में ये कारखाना लगा था। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे, माटी का मोल उपन्यास के लेखक कौन है? तो माटी का मोल किसने लिखी थी? जय नारायण कौशिक ने। किसने लिखी थी? जय नारायण कौशिक ने। पंडित जसराज का जो संबंध है वो हिसार से है। और अगला क्वेश्चन लेंगे अब। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, पानीपत की तीसरी लड़ाई से संबंधित स्थल है। तो पानीपत की तीसरी लड़ाई कहाँ पर लड़ी गई थी? काला अम्ब नामक स्थान पर। कब हुई थी ये? सत्रह सौ इकसठ में। किस किस के बीच हुई थी? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच। किस किस के बीच हुई थी? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच। इसमें अब्दाली विजयी रहे थे और मराठों की हार हुई थी। निम्न में से हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन नहीं थे? तो इनमें से बनारसी दास गुप्ता मुख्यमंत्री रह चुके हैं, हुकम सिंह मुख्यमंत्री रह चुके हैं, राव बीरेंद्र सिंह प्रथम गैर कांग्रेस से मुख्यमंत्री थे, जीडी तपासे जो थे वो कभी मुख्यमंत्री नहीं रहे, ये हमारे राज्यपाल थे। हरियाणा में राजनीति के चाणक्य कहे जाने वाले चौधरी भजनलाल ने जब चौधरी देवीलाल की सरकार गिराई उस टाइम पे जीडी तपासे हरियाणा के राज्यपाल हुआ करते थे। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे, पैराकिट पर्यटन स्थल हरियाणा के किस नगर में है? तो पैराकिट जो पर्यटन स्थल है वो हरियाणा के कुरुक्षेत्र में स्थित है। कुरुक्षेत्र में और भी हमारे बहुत सारे धार्मिक स्थल हैं। ज्योतिसर तीर्थ है जहाँ पर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था। कुरुक्षेत्र को मंदिरों की नगरी भी कहा जाता है, धार्मिक स्थल भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन लेंगे, हरियाणा के किस भाग में सबसे कम वर्षा होती है? तो सबसे जो कम वर्षा होती है वो होती है हमारी दक्षिण पश्चिम में, जो कि राजस्थान से लगा हुआ इलाका है, वहाँ पर सबसे कम बारिश होती है। और सबसे अधिक कहाँ होती है? सबसे अधिक जो वर्षा होती है वो उत्तर पूर्व में होती है। उत्तर पूर्व में जो हमारा शिवालिक का क्षेत्र है वहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है। ठीक है भाई, तो साथ साथ कमेंट करते रहें कि आपने इसका क्या आंसर किया है, और लास्ट में आपको कमेंट करके बताना कि 25 में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। जगनिक भट्ट ने किस वीर काव्य की रचना की? तो किस वीर काव्य की रचना की थी? आल्हाखंड की। किसकी? आल्हाखंड की। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि जो आल्हाखंड है उसमें किस रस की प्रधानता है? तो है वीर रस की प्रधानता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। फिल्म नायक सुनील दत्त का संबंध किस जिले से है? तो सुनील दत्त जो हैं वो यमुनानगर जिले से संबंध रखते हैं। कहाँ से रखते हैं? यमुनानगर जिले से। और कौन है ये? संजय दत्त के पिताजी हैं। अब इनकी डेथ हो चुकी है। 2004-5 में ये भारत सरकार में केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं और 2005 में इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे, याद रखना ये यमुनानगर से संबंध रखते हैं। हिंदू पुराणों में देवों का चिकित्सक किसे माना जाता है? तो हिंदू पुराणों में जो देवता होते थे उनका चिकित्सक धन्वंतरी को माना जाता है। किसे माना जाता है? धन्वंतरी को। और धन्वंतरी जो थे वो देवों के चिकित्सक थे। राजा कनिष्क ने इन्हें किसी की सेवा में भेजा था, किसी दूसरे राजा की सेवा में भेजा था, तो कनिष्क के दरबार में धन्वंतरी रहते थे। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। जो चरक संहिता है वो धन्वंतरी ने ही लिखी थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा में असहयोग आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो हरियाणा में असहयोग आंदोलन के प्रमुख नेता थे लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय का संबंध कहाँ से है? हिसार से। तो 1920 में असहयोग आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई थी इन्होंने। और जो हरियाणा से ही संबंध रखने वाले चौधरी छोटूराम ने असहयोग आंदोलन का विरोध किया था। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे।
राजीव गांधी खेल रत्न निम्न में से किसे दिया गया? तो साइना नेहवाल को भी दिया जा चुका है, विजेंद्र को भी दिया जा सकता है, दिया जा चुका है और गगन नारंग को भी। तो ये इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो ये तीनों हमारे जो प्लेयर्स हैं ये ओलंपिक के कांस्य पदक विजेता खिलाड़ी रहे हैं। ठीक है, विजेंद्र सिंह 2008 में कांस्य पदक जीता था, साइना नेहवाल और गगन नारंग ने 2012 में कांस्य पदक जीता था। अगला क्वेश्चन लेंगे, दीनबंधु छोटूराम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये हमारा सोनीपत में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? सोनीपत में। इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ सतासी में। याद रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। राजीव गांधी एजुकेशनल सिटी कहाँ पर बन रही है? तो ये बन रही है कुंडली में, और कुंडली हमारा कहाँ पर है? फिर से सोनीपत में। तो सोनीपत से आज लगभग तीन क्वेश्चन आ चुके हैं। याद रखना सोनीपत जिला मोस्ट इंपोर्टेंट है। जब जिला वाइज पढ़ो तो सोनीपत को ध्यान से पढ़ना। इसकी जो स्थापना हो रही है 2012 से है, याद रखना 2012 में राजीव गांधी एजुकेशन सिटी की स्थापना कुंडली सोनीपत में की गई। 1857 की क्रांति में हरियाणा के किस जिले का योगदान रहा है? तो ये हिसार का भी रहा है, रोहतक का भी रहा है और कैथल का भी रहा है। उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। 30 जनवरी 1970 को किस घटना को लेकर प्रदर्शन हुए थे? तो ये जो प्रदर्शन हुए थे वो इसलिए हुए थे कि चंडीगढ़ को पंजाब राज्य को देने की घोषणा कर दी गई थी सरकार के द्वारा कि जो चंडीगढ़ है वो डायरेक्ट पंजाब को दे दिया जाएगा, हरियाणा पर उसका कोई अधिकार नहीं होगा। इसलिए जगह जगह पर आंदोलन किए गए कि हम चंडीगढ़ को पंजाब को नहीं देंगे, या तो चंडीगढ़ हमारा रहेगा या संयुक्त रूप से रहेगा। हमेशा से पंजाब अपना अधिकार मानता रहा है और हरियाणा अपना अधिकार मानता रहा है, इसीलिए केंद्र सरकार ने इसे यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया हुआ है। शारीरिक विकलांगों के लिए आवासीय विद्यालय कहाँ है? तो जो शारीरिक विकलांग हैं उनके लिए जो आवासीय विद्यालय है इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है? जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा। तो इसका सही आंसर आपने क्या दिया है? पानीपत। क्या आंसर आएगा इसका? पानीपत। सोनीपत में हमारा क्या था? सोनीपत में एजुकेशन सिटी थी हमारी। क्या थी? Education city. चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे।
गुरु जम्भेश्वर को विष्णु का अवतार कौन मानते हैं? तो गुरु जम्भेश्वर को विष्णु का अवतार मानते हैं बिश्नोई धर्म के, बिश्नोई समाज के जो लोग हैं वो गुरु जम्भेश्वर को अपना विष्णु का अवतार मानते हैं। और जो बिश्नोई हैं वो हिसार क्षेत्र में अधिकता में पाए जाते हैं। कुलदीप बिश्नोई जी जो आदमपुर से चुनाव लड़ते हैं तो उनके हलके में भी बिश्नोइयों की संख्या बहुत ज़्यादा है। चर्म रोग में सहायक गर्म पानी का जलाशय किस स्थान पर स्थित है? ये हमारा सोहना में रहेगा, सोहना हमारा गुड़गांव में रहेगा। और सोहना और तावड़ू दोनों पहले गुड़गांव में आते थे, लेकिन तावड़ू को अब अलग करके मेवात में मिला दिया गया है। तो आज की क्लास में इतना ही। आशा करते हैं आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इस वीडियो को पहुंचाएं ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। एग्जाम आपके बहुत जल्द होने वाले हैं। दिल्ली पुलिस की एग्जाम डेट पहले ही आ चुकी है, तो दिल्ली पुलिस के लिए भी हम नेशनल जीके और कंप्यूटर, कंप्यूटर और नेशनल जीके हम दोनों को टारगेट करते हुए करेंगे, हरियाणा पुलिस को भी और दिल्ली पुलिस को भी। बहुत जल्द कंप्यूटर की, इंग्लिश की, नेशनल जीके की क्लास शुरू हो जाएगी। हरियाणा जीके और मैथमेटिक्स की क्लासें आपकी चल रही हैं। हरियाणा प्रीवियस ईयर जीके कर रहे हैं हम, और मैथमेटिक्स की भी HSSC के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन संतोष मैम के द्वारा करवाए जा रहे हैं। तीन क्लासें हो चुकी हैं, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कमेंट करके बताएं कि आज की क्लास में आपने 25 में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। जिसका भी सही आंसर रहेगा, सबसे ज़्यादा सही आंसर किए होंगे, उनका नाम अगली वीडियो में लिया जाएगा। आज की क्लास में इतना ही। भगवान करे आपका दिन शुभ हो। अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।